मैं डॉक्टर खेमचंद गुर्जर, सह आचार्य L B S government college Kotputli. प्रिय विद्यार्थियों, आज हम B Com Part सेकंड के पेपर सेकंड वित्तीय प्रबंध के टॉपिक वित्तीय विश्लेषण फाइनेंशियल एनालिसिस के बारे में चर्चा करेंगे। वित्तीय विवरण अपने आप में लक्ष्य न होकर के साधन मात्र होते हैं, अतः इनके द्वारा निकाले गए निष्कर्ष अपने आप में परिपूर्ण नहीं होते हैं, इसलिए इनका विश्लेषण करना आवश्यक है। जिस प्रकार मानव शरीर को स्वस्थ रख स्वस्थ बनाए रखने के लिए डॉक्टर शरीर के सामयिक परीक्षण की सलाह देते हैं, ठीक उसी प्रकार व्यवसाय को वित्तीय दृष्टि से सुदृढ़ एवं लाभप्रद बनाए रखने के लिए वित्तीय विश्लेषण की आवश्यकता होती है। सबसे पहले हम बात करते हैं वित्तीय विवरणों के विश्लेषण का अर्थ। वित्तीय विश्लेषण का अर्थ स्पष्ट करने के लिए विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने हिसाब से परिभाषाएँ स्पष्ट की हैं, जिनमें प्रमुख परिभाषा कैनेडी एवं मैकमुनल के अनुसार वित्तीय विवरणों का विश्लेषण एवं निर्वचन सूचना को इस प्रकार प्रस्तुत करता है जिससे व्यवसाय के प्रबंधकों, विनियोगकर्ताओं तथा लेनदारों एवं अन्य वर्गों जो व्यवसाय की वित्तीय स्थिति व परिचालन परिणामों में रुचि रखते हैं, निर्णय में सहायक हो सकें। स्पाइसर एवं पेगलर के मतानुसार खातों की व्याख्या वह कला एवं विज्ञान है जिसके द्वारा उनमें दिए गए अंकों के अर्थ को इस प्रकार स्पष्ट करना है कि उनसे एक व्यवसाय की वित्तीय सामर्थ्यता अथवा दुर्बलता तथा उसके कारण प्रकट हो सकें। वित्तीय विवरणों में मुख्यतः स्थिति विवरण, लाभ हानि खाता एवं कोष प्रभाव विवरण को सम्मिलित किया जाता है। अतः वित्तीय विश्लेषण से तात्पर्य इन विवरणों के इस प्रकार प्रस्तुतिकरण से है जो प्रबंधक, लेनदार, विनियोजक एवं अन्य संबंधित पक्षों को निर्णय लेने में सहायक हो सकें।
अब हम बात करते हैं वित्तीय विश्लेषण के उद्देश्य। वित्तीय विश्लेषक वित्तीय विश्लेषण के आधार पर निष्कर्ष निकालने की चेष्टा करता है। एक सुदृढ़ आर्थिक स्थिति बनाए रखते हुए व्यवसाय का प्रमुख उद्देश्य विनियोजित धन पर संतोषप्रद लाभ अर्जित करना होता है। अतः वित्तीय विश्लेषण का उद्देश्य वित्तीय स्थिति एवं लाभदायकता का कारण एवं प्रभाव मूलक विस्तृत अध्ययन करना होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि वित्तीय विश्लेषण में विभिन्न पक्षकार रुचि रखते हैं तथा ये अपने उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए विश्लेषण व निर्वचन करते हैं। फिर भी सामान्यतः वित्तीय विश्लेषण विश्लेषण के उद्देश्य निम्न हो सकते हैं। नंबर वन, संस्था की वर्तमान उपार्जन क्षमता का विश्लेषण कर भविष्य के बारे में अनुमान लगाना। नंबर टू, संस्था की वित्तीय सुदृढ़ता, कार्य क्षमता व निष्पत्ति, कार्यकुशलता, परफॉर्मेंस का विश्लेषण व निर्वचन करना। नंबर तीन, संस्था की दीर्घकालीन व अल्पकालीन परिशोधन क्षमता का विवेचन करना। नंबर चार, संस्था की वित्तीय स्थिति एवं ऋणग्राह्य क्षमता का अनुमान लगाना। नंबर पाँच, विनियोजन ये संस्था अर्थात जो विनियोजन करने में, विनियोग करने में रुचि रखती है कि भाव विनु जे विनियोजन ये संस्था की भावी प्रगति, विस्तार, संभावनाओं व आर्थिक सुरक्षा का अनुमान लगाना तथा उसी उद्योग की अन्य फर्मों से वित्तीय मामलों में प्रबंध की कुशलता एवं कार्यशील पूंजी के प्रभावी उपयोग से संबंधित तुलनात्मक अध्ययन करना आदि उद्देश्य होते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं वित्तीय विश्लेषण के महत्व की। वित्तीय विश्लेषण का महत्व अलग अलग पक्षकारों के लिए अलग अलग होता है, जिनमें मुख्यतः नंबर वन ऋण ऋणदाताओं के लिए महत्व। ऋणदाताओं को दो प्रमुख वर्गों, अल्पकालीन एवं दीर्घकालीन में विभक्त किया जा सकता है। अल्पकालीन ऋणदाताओं का प्रमुख ध्येय व्यवसाय की तरलता में निहित होता है। अतः ये संस्था कोष प्रवाह के माध्यम से ये जानना चाहते हैं कि उनका कर्ज चुकाने के लिए संस्था के पास नगद कोष समय पर होंगे या नहीं। दीर्घकालीन ऋणदाताओं का स्वार्थ दीर्घकालीन होता है, अतः यह संस्था की दीर्घकालीन लाभ अर्जन क्षमता के विश्लेषण से ये देखना चाहते हैं कि दीर्घकाल में क्या संस्था की आय उपार्जन क्षमता उनके ऋणों के भुगतान के लिए पर्याप्त धन संचित रखेगी या नहीं। अतः ये संस्था की लाभ अर्जन क्षमता, पूंजी संरचना तथा भावी कोष प्रवाह का विश्लेषण करते हैं। दूसरा है विनियोजकों के लिए महत्व, इन्वेस्टर्स के लिए। विनियोजक कंपनी में विनियोग की सुदृढ़ता के संबंध में स्वयं अपनी धारणा बनाते हैं। विनियोजक इस आशय के लिए प्रति अंश लाभांश की गणना कर सकते हैं तथा इस लाभांश को अंश के बाजार मूल्य से तुलना कर प्रति अंश मूल्य लाभांश अनुपात ज्ञात कर सकते हैं। अतः विनियोजकों का ध्यान प्रमुखतः कंपनी की लाभार्जन शक्ति पर केंद्रित रहता है। इसलिए कंपनी की पिछले वर्षों में रही बिक्री की प्रवृत्ति, कंपनी का उद्योग में स्थान तथा दीर्घकालीन वित्तीय सुदृढ़ता से संबंधित अनुपातों का अध्ययन किया जा सकता है, जो वित्तीय विश्लेषण के माध्यम से संभव हो सकता है। नंबर तीन, सरकार के लिए महत्व। सरकार की वित्तीय नीतियों के संचालन में वित्तीय विश्लेषण एक कंपनी से दूसरी कंपनी तथा उद्योग से तुलना करने में सहायक होते हैं। लाभार्जन अनुपात तथा आवर्त अनुपात टर्नओवर रेशो सरकार के लिए विशेष महत्व रखते हैं। अगला बिंदु है कर्मचारियों के लिए। एम्प्लॉइज़ के लिए भी वित्तीय विश्लेषण महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि कंपनी की आय कम से कम इतनी अवश्य होनी चाहिए जिससे उनको भुगतान में कोई कठिनाई नहीं आए। कर्मचारी अथवा श्रमिक वर्ग अपनी मजदूरी या वेतन में वृद्धि की मांग वित्तीय विश्लेषण विश्लेषण के परिणामों को ध्यान में रखकर ही कर सकते हैं। अतः कर्मचारियों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वित्तीय विश्लेषण का महत्व है। प्रबंध के लिए महत्व। प्रभावशाली नियोजन व नियंत्रण के लिए संस्था के प्रबंध की रुचि प्रत्येक वित्तीय पहलू में होती है। प्रबंध को विभिन्न पूंजीदाताओं को संतुष्ट करना होता है तथा बाह्य पूंजी की प्राप्ति में अपनी बार्गेनिंग मोल भाव करने की शक्ति में वृद्धि करनी होती है। अतः वे अपने वित्तीय विश्लेषण में पूंजी संरचना, तरलता स्थिति, आवर्त अनुपात, लाभार्जन शक्ति आदि सभी बातों का समावेश करते हैं।
अब इसके बाद हम बात करते हैं वित्तीय विश्लेषण की सीमाओं की। जैसा कि स्पष्ट किया गया कि विभिन्न पक्षकारों के लिए, चाहे वो ऋणदाता हो, विनियोजक हो, सरकार, कर्मचारी, प्रबंध आदि के लिए वित्तीय विश्लेषण महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। लेकिन साथ ही साथ वित्तीय विश्लेषण की कुछ सीमाएँ या कमियाँ भी हैं जो प्रमुख रूप से निम्नानुसार हैं। नंबर वन, तुलना का उचित आधार नहीं। वित्तीय विवरणों के विश्लेषण के आधार पर लिए गए निष्कर्ष अर्थपूर्ण हो सकते हैं जब उनकी तुलना किसी एक निश्चित स्तर से की जाए। वस्तुतः कोई स्तर निश्चित नहीं किए जा सकते हैं क्योंकि परिस्थितियाँ एक उद्योग से दूसरे उद्योग में भिन्न होती हैं तथा दो फर्मों में भी भिन्न भिन्न सिद्धांत, परंपराएँ व मान्यताओं का प्रयोग किया जा सकता है। अतः तुलना का कोई निश्चित मापदंड या उचित आधार नहीं होने की वजह से वित्तीय विश्लेषण के निष्कर्ष सटीक नहीं हो सकते। दूसरा है मूल्य स्तर में परिवर्तन की अवहेलना। वित्तीय विश्लेषण से निकाले गए निष्कर्ष पिछले वर्ष से उनकी तुलना भी मूल्यों में परिवर्तन के कारण अर्थहीन हो जाती है, क्योंकि मूल्य स्तर में परिवर्तन होने के कारण उनके मूल्य स्थिर नहीं रहते और बदलते रहते हैं, जो कंपनी की अर्जन तथा संपत्तियों व दायित्वों पर भी प्रभाव डालते हैं। साथ ही नेक्स्ट बिंदु है वित्तीय विश्लेषण में मानवीय स्वभाव का पक्षपात। विश्लेषक मानव होता है जिसका समुचित प्रयोग उसकी योग्यता, कुशलता तथा दीर्घकालीन अनुभव पर निर्भर करता है। यदि विश्लेषक ईमानदार और पक्षपात रहित नहीं है तो उसके द्वारा निकाले गए निष्कर्ष भ्रमपूर्ण हो सकते हैं, क्योंकि ये मानवीय स्वभाव है कि विश्लेषण की जो परिसीमाएँ हैं उसमें मानवीय स्वभाव से संबंधित उसकी प्रवृत्ति, उसका एटीट्यूड या दृष्टिकोण वित्तीय विश्लेषणों को प्रभावित करता है। अगला बिंदु है विश्वसनीयता में कमी। वित्तीय विश्लेषण केवल वित्तीय घटनाओं जो मुख्यतः मुद्रा में प्रकट की जा सकती हैं को ही ध्यान में रखकर तैयार किए जाते हैं। यदि इनके विश्लेषण से प्राप्त सूचनाओं की व्याख्या अन्य स्रोतों से प्राप्त की गई सूचनाओं तथा गैर मौद्रिक पहलुओं के साथ नहीं की गई तो निष्कर्षों के विश्वसनीय होने की संभावना भी कम रह जाती है।
नेक्स्ट बिंदु है, ऐतिहासिक समंकों पर आधारित होने से इनमें अकुशलताएँ व कमियाँ रह जाती हैं, अतः इनके आधार पर निकाले गए निष्कर्ष सदैव सही हों ये कोई ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट बिंदु है परिवर्तनशील समंक, परिवर्तनशील परिस्थितियाँ। वित्तीय विवरण व्यवसाय की एक निश्चित तिथि को वित्तीय स्थिति दर्शाता है, लेकिन कंपनी की वास्तविक स्थिति निरंतर बदलती रहती है, जिसको वित्तीय विश्लेषण में इग्नोर कर दिया जाता है। अगला बिंदु है भ्रामक निष्कर्ष। वित्तीय विवरणों में विशेष रूप से चिट्ठे व लाभ हानि खाते में ऊपरी दिखावटी विंडो ड्रेसिंग का प्रयोग किया गया है तो इन वित्तीय विवरणों के विश्लेषण के आधार पर निकाले गए निष्कर्ष भी भ्रमपूर्ण ही होंगे, क्योंकि प्रमुख आधार ये वित्तीय विवरण ही होते हैं। भिन्न भिन्न कंपनियों की दशा में भी अंतर होता है, क्योंकि उनकी प्र, प्रबंध व्यवस्था प्रणाली, लेखांकन विधि, प्रबंध के दृष्टिकोण अलग अलग हो सकते हैं, इसलिए एक जैसे परिणाम सभी में आना संभव नहीं होता है। नेक्स्ट एंड लास्ट सीमा अपूर्ण सूचनाएँ। प्राय विश्लेषण हेतु पूर्ण सूचनाएँ नहीं मिल पाती हैं, अतः पूर्ण सूचनाओं के अभाव में लिए गए निर्णय विश्वसनीय नहीं होते हैं तथा तुलना के लिए उपयोगी भी नहीं माने जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं वित्तीय विश्लेषण की तकनीकों की। वित्तीय विश्लेषण की जो प्रमुख तकनीकें हैं वो हैं नंबर वन तुलनात्मक वित्तीय विवरण, comparative financial statements. Number two समानाकार वित्तीय विवरण, common size financial statements. Number third प्रवृत्ति विश्लेषण, ट्रेंड एनालिसिस। नंबर फोर्थ अनुपात विश्लेषण, रेशियो एनालिसिस। नंबर फाइव कोष प्रवाह विवरण, fund flow analysis. Number six रोकड़ प्रवाह विश्लेषण, कैश फ्लो एनालिसिस तथा समविच्छेद विश्लेषण, ब्रेक इवन एनालिसिस। यह आवश्यक नहीं है कि एक वित्तीय विश्लेषण में ये सभी तकनीकें प्रयोग में लाई जाएं। वित्तीय विश्लेषण की तकनीक का चुनाव विश्लेषण के उद्देश्य पर निर्भर करता है। अतः विशिष्ट परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए विश्लेषणकर्ता को उन परिस्थितियों के लिए उपयुक्त तकनीक का चुनाव करना चाहिए।
एक विश्लेषक के लिए जो तकनीक उपयुक्त साबित हो सकती है, वह दूसरे के लिए बिल्कुल उपयुक्त हो, ये कोई आवश्यक नहीं है। इसलिए व्यवसाय फर्म कंपनी की आवश्यकताओं के अनुरूप तकनीक का चयन करना चाहिए। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।